उत्तर प्रदीस के हमारे आज कैबिनेट मंत्रियों के साथ हमें याँ पर एक साथ फिजिकली बैठने का उसर प्राप्त हुआ है लॉक्डाउन के बाद ये आज फिजिकली इतनी बड़ी मात्रा में सभी मंत्रियों कैबिनेट अस्तर के लगबग 19 मंत्री इस बैठक में आज यहाँ पर उपस्तित हुए थे क्योंकि लॉक्डाउन के कांड़ बहुत सारे मंत्री गण हमारे अभी अपने अपने छेत्रों में अपने अपने ग्रह जन्पद में हैं लेकिन जो मौजूद थे ऐसे 19 मंत्रियों के साथ आज हमने चर्चा की है कि लॉकडाउन के दोरान और लॉकडाउन के बाद की स्थिति क्या होगी इन सब पर व्यापक चर्चा होई है सब ने इस बात को मैसूस किया है कि भारत जैसे 130 करोड की विसाल आवादी के देश को प्रधान मंत्री मोदी जी के द्वारा समयबद ढंक से ले गए निर्णेयों के कारण बैस्टिक महामारी करोना से बचाने में बहुत बड़ी मदद मिली है और आगे भी हमें प्रधान मंत्री मोदी जी के गाइडेंस पर भारत सरकार के द्वारा जो भी गाइड लाइन लॉगडाउन के समन्द में बनती है इसका उनपालन करना चाहिए इसी में प्रधेश के 23 करोड लोगों के उत्तम स्वास्ते के लिए और उनके स्वरक्सित भोश्य के लिए यही सबसे उप्युक्त मार्ग है और इस पर सभी ने इस बात को भी जर्चा की कि लॉगडाउन के बाद प्रधान मंत्री मोधी जी ने जिस तरीके से देश के अंदर प्रधान मंत्री गरीब कल्यान पैकेज की गोशना की उत्तर प्रधेस में दो करोड़ चौटीस लाग किसान इससे सिदे सिदे लावानित हुए है तीन करोड़ च्यालिस लाग से अधिक जन्धन जो खातेदार थे ऐसी महला लावार्थी इससे लावानित हुई हैं जिने 500 रुपे उनके बैंक का इंकाउंट में उपलब्द हुए हैं और किसानों को दो करोड़ चौटीस लाग किसानों को दो हजार रुपे उनके बैंक का इंकाउंट में देने के सीदे बिवस्ता हुई है ये मिला है इसके साथ ही करोना के उपचार के लिए और इस पूरी बिवस्ता में करोना युद्धा के रूप में जो स्वास्ते कर्मी स्वच्चता कर्मी कारे कर रहे हैं भारत सरकार ने केंदर के हों परदेश के हों उन सभी कर्मियों को पचास लाग का बीमा कवर भी दिया है केंदर सरकार की तरज पर जो लोग छूटे वे थे उन्हें प्रदेश सरकार की तरफ से हम लोगों ने पचास लाग का बीमा कबर हम लोगों ने भी प्रदेश से उन लोगों को बलब्द कराया है जो केंदर सरकार की उसमें छूट गए थे कास्तोर पर फुलिस है होम गार्ड है या जो अन्य सफाई कर्मी थे उन लोगों को हम लोगों ने प्रदेश से उसको कबर करने की विवस्ता की है और सभी ने इसको एक उससे बहुत अच्छे डंग से इसको स्विकारा भी है साथी साथ पर फुलिस में बीस लाग निर्मान सर्मिकों को जो भी पट्री ब्योसाई हैं ठेला खुमचा रेड़ी लगाने वाले कूली हैं या फिर पनलेदार हैं विक्सा इरिक्सा विश्व कर्मा सरम समान से जुड़े वे धोबी है मोची है नाउ है इस प्रकार की जो पं पंद्रा लाग लोगों को भी एक हजार उपे का भ्रण कोशन भत्ता देने की विवस्ता प्रदेश सरकार ने की है और प्रदेश में अब तक हम लोग 3.54 लाग से अधिक ऐसे परिवार जो प्रदेश के अंदर रहते हैं उन परिवारों में हम लोगों ने निसुल्क खाद द्यान उपलब्द करवाने की विवस्ता पहले चर्ण की संपन करती है और 15 से फिर से हम इस कार्य को आगे बढ़ाने जा रहे हैं प्रदेश सरकार के द्वारा समयबद ढंग से भारत सरकार के मार्क दरसन में कदम उठाये गए कदमों को सभी लोगों ने एक स्वर्षे श् के साथ वीडियो कांफरेंसिंग में कुछ चीजों पर चर्चा की थी खास तोर पर पहली बार जब उन्होंने वी सी की थी मुख्य मंत्रियों के साथ तब उन्होंने इस बारे में कहा था देश के नाम पर अपने संदेश में इस बारे में कहा था कि हमें जनता कर्फियों क् क्योंकि जान है तो जान है कल प्रधान मंत्री जी ने एक वड़ और उप्योग को वहाँ पे उप्योग में लाया है कहा उन्होंने जान भी और जान भी हम लोगों की जान को भी बचाएं करोना वाइरस के संक्रमन को तो हमें रोकना ही रोकना है लेकिन साथ साथ हमें उन सामानने कार्यों को भी आगे बढ़ाने की कारवाई करनी है जिससे एक सामानने कामकाज भी इस रूप में आगे बढ़ सके कि कहीं भी कोई समस्या ना आने पाए और इस दिससे आज हम लोगोंने प्रदेश के अंदर ततकाल कुछ कमेटियां गठेत की हैं जो पंद्रा के बाद से किस प्रकार की हमारी कारवाई होनी है लोगडाउन पर प्रदेश सरकार पूरी तरीके से भारत सरकार की गाइड लाइन का पालन करेगी एक क्योंकि यही 23 करोड जनता के उत्तम स्वास्ते और स्वरक्सित भोस्षे के लिए आउस्षेक है लेकिन साथ साथ हम लोग इस बात को भी तैक करने जा रहे हैं कि कुछ रूटीन के कारियों को आउस्षेक सेवाओं को इमर्जंसी सेवाओं को कैसे किया जा सकता है इसके लिए हम लोगों ने विवस्ता बनाई है कि उपमुख्यमंत्री सिकेशो प्रशाद मोरेजी के धिक्सता में हम लोगों ने कमीटी उनको दी है जिस पर वो कारे करेंगे कि प्रदेश के अंदर उन निर्माण के कारियों को कैसे आगे वढ़ाये जा सकता है जहां पे लोगडाउन और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते वे भी इनके कारे को और उसमें लगे भी सर्मिकों को भी कुछ काम मिल सके एक्स्प्रिस वे है या फिर बड़े बड़े जो निर्माण के कारे हैं सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते वे इस पर वह कमीटी कारे करेगी इस पर वे कारे करेंगे कैसे वहाँ पे सप्लाई चेन भी बनती है इस पर एक कमीटी काम करेगी डॉक्टर दिनेश सर्माजी उप मुख्यमंत्री की अध्यक्स्ता में एक कमीटी बनाई गई है जो कमीटी स्चीज को तै करेगी पाठे करम को ऑनलाइन करना क्योंकि सोशल डिस्टेंसिंग के लिए आउस्टेंसिंग के लिए आउस्टेंसिंग है उच्च है, प्रावदिक है, ब्योसाइक है, मेडिकल इजूकेशन है इन सब को कैसे आगे बढ़ाय जा सकता है इस पर इनके ध्यक्स्ता की कमीटी कारे करेगी बित्यमंत्री सिसुरेश खन्ना जी के ध्यक्स्ता की कमीटी इस बात को सुनिस्चित करेगी कि रेबनियो के फ्लो को कैसे बनाय जा सके जिससे राज़ुस्य की कमी प्रदेश में ना आने पाए एक दूसरा, आद्योगीक विकास के साथ साथ MSME सेक्टर में भी हम लोग को क्या कदम उठाए जाने चाहिए इस पर एक कमीटी आद्योगीक विकास के साथ और MSME सेक्टर के साथ मिल करके उन दोनों विभागों के मंत्रियों के साथ अध्यकारियों के साथ बैट करके इस कमीटी किसे एक निसकर्स पर पहुंचे करके अपनी रिपोर्ट उपलब्द कराएगी किरसी मंत्री के अध्यक्सता की कमीटी किसानों से जुड़ी भी समस्याओं का समाधान करने क्योंकि खेती बाड़ी का समय है खेती किसानों की तैयार है कंबाइन मसीन हारवेश्टर यद्यपी 4700 से थी कंबाइन मसीन आज के समय में प्रदेश के अंदर उपलब्द कराएजा चुका है फिर भी कहीं कोई समस्याना होने पाए इसको हम मन्रेका के साथ जोड़ कर कैसे अकारे कर सकते हैं यहाँ किरसी मंत्री के धिक्सता की कमीटी कारे करेगी और साथ साथ प्रक्यूर्मेंट की कारवाई को भी हम विवस्तित रोप से आगे वढ़ा सकें खेत में ही या किसान के घर से ही अगर हम खरीदारी कर सकें लेकिन MSP से कम लाब यानि नियूनतम समर्थन मुल्य से कम लाब किसान को न मिले उस से कम दाम न मिले इस चीज़ पर हम लोग पूरे कड़ाई लागो करें इसके लिए FPO's को वहाँ पर भेजना या अन्य कमपनियों को वहाँ पर एलाओ करना और नियूनतम समर्थन मुल्य की कारण्टी के साथ इस कारवाई को आगे बढ़ाने की कारे हो इस पर भी या कमेटी किर्शी मंत्री के दिक्सता की कमेटी कारे करेगी परदेश के अंदर इमर्जंसी मेडिकल सेवाओं को आगे बढ़ाने है मेडिकल कॉलेजेज हैं चाइवा गॉर्मेंट मेडिकल कॉलेजेज हो निजी छेतर के मेडिकल कॉलेजेज हो सरकारी हॉस्पिटल हो निजी हॉस्पिटल हो करोना संकरमन को रोकना हर हाल में रोकना इसके लिए मेडिकल टीम को बचाना डॉक्टर हैं पैरामेडिक्स हैं नर्सिंग का श्टाब है जितने टेक्निसियन्स हैं इनको सुरक्षित रखते हुए कैसे हम इनको प्रसिक्सित करें कैसे हम इने Personal Protection के Equipment किरा करें गेऩ लोगों के लिए स्वास्ते मंत्री के द्धेक्सता की कमिटीस पर कारे करके तwwww से कारेक्रम को आगए बढ़ा सकेगी इस पर वह कमेटी या कमेटी कारे करेगी जो स्वास्ति किस छेतर में इन शप्षीवचों को आगे बढ़ाने के लिए तुरित रूप से हम इसको आगे बढ़ा सकें इस पर भी हमें कारे करने की आउसिक्ता है ये कमेटी इस पर कारे कर रही है ऐसे ही हम लोगों ने प्रदेश के अंदर पेजल की उपलब्धता सुनिस्चित रहे जल सक्ती मंत्री स्वयम इस चीज को मॉनिटर कर रहे हैं और आगे भी सुनिस्चित करें कि कहीं भी पेजल का संकट ना आने पाए क्योंकि गर्मी बढ़ेगी तो इसके साथ बिंद छेतर बंदेल्खंड छेतर मैं पेजल का संकट नाने पाए इस पर भी ये कमेटी कारे करेगी इस पर लगातार ये कमेटी इपना फोकस करेगी ऐसे हम लोगों ने कुछ कमेटीयों को गठित करने के साथ ही इनको व्यौस्ता दी है कि कैसे हम इन चीजों को कर सकते हैं एक चीज ज इस पर ये चर्चा हुई है कि हमें इस पर भी विचार करना चाहिए कि 14 दिन जो लोग सेल्टर होम में रहे चुके हैं उसी जन्पद में हैं उनको एक बार जाच करवा करके फिर सुरक्सित 14 दिन के होम को रिटाइन में उनके घर में भीजने की विवस्ताम करें खाद्यान की आपूर्थी उनको लगातार हो इसके बारे में खाद्यान का पैकेट भी उनके साथ ही वहां जाएगा ये चीज़ें हम ततकाल रूप से लागो करने जा रहे हैं 14 अप्रेल ये महत्वपूर्ण तिथी है और इसमें हम लोगों ने रोत किया है कि 13 और 14 को खासतोर पर खालसा पंथी की स्तापना हमारे सिक पंथ से जुड़ेवे जो हमारे बंदुगण हैं उनसे जुड़ावा एक महत्वपूर्ण आयूजन होता है सबसे अपील की गई है कि हम लोग कोई भी पब्लिक फंक्सन न करें आयूजन अपने घरों में रह करके अकेले करें ऐसे ही बैसाकी का कारिक्रम है कोई भी पब्लिक फंक्सन नहीं होंगे क्योंकि करोना का एक ही उपचार है लॉगडाउन और सोशल डिस्टेंसिंग इसका अनपालन हर हाल में हो इसको हम लोग इसको लागू कर सकें तो एक चौथा इसके बारे में एक और चीज है कि चौधा अप्रेल को बावा साब डॉक्टर भीमराव अमबैटकर जी का जेनती का कारिक्रम पड़ेगा तो उनकी पावन जेनती के उस्तर पर सभी मंत्रियों से सभी अधिकारियों से सभी जनपदों से इस बारे में कहा गया है कि कारेले में केवल अकेले ही पुस्पानचली का कारिक्रम अपने वहां पर आप लोग करेंगे या अपने घर में इस आयूजन को कोई आयूजन नहीं होगा लेकिन उनके फोटो पर माले अरपन और पुस्पान चली का कारिकरम वहाँ पर आयूजित हो जाए इसके बारे में करेंगे पब्लिक फंक्शन कोई नहों इसके बारे में पील हर अस्तर पर जारी होना चाहिए इस इसके साथ ही ये भी व्यूस्ता की आगामी परव और तेहार हैं जैसे 23 अप्रेल से रमजान के कारिकरम पड़ेंगे हम लोगों की अपील होगी सभी जितने भी मौलाना हैं मौलवी हैं उन सभी से और सभी धर्म गुर्वों से भी मेरी अपील होगी कि कोई पर्व और तेवार पब्लिक फंक्सन नहों कोई सामिक आयोजन नहों क्योंकि यह आयोजन बिमारी और संक्रमन को बढ़ा सकता है इस दिस्से इसके बारे में भी किया गया है इसके साथ ही सभी मंत्रियों से इस बारे में कहा ज्यार गया है कि 15 अप्रेल से वे अपने कारयालयों में बैठे हैं सामाने कामकास को निप्टाएं अपने प्रभारी जन्पदों में जो वहां पे सासन से जुड़ी भी केंद्र और प्रदेश सरकार की गरीब कल्या अस्तर की ओपर के अधिकारी भी कारयले में आएंगे सोसल डिस्टेंसिंग के लिए मंत्री के साथ बैठ करके प्रमुक्षचिव और अन्य जो अधिकारी गण है वो इस बात को सुनिश्चित करेंगे कि किन करमचारियों को आना है उसकी भी काटेगरी ये लोग तै करेंग कि ये आज के दिन पे आउस्सेक्ता और इसके अनसार जो कारवाई हमने प्रदेश अस्तर पर की है आज की जो बैठा कोई इसमें चर्चा हुई है और आउस्सेक्ता पड़ेगे तो हम फिर बात सीग्र सभी मंत्री गण एक बार फिर से बैठ करके प्रदेश के 23 करोर लोगों के हित में जो भी आउस्सेक्ता कदम होंगे उन कदमों को उठाएंगे और उसके इनसार फिर हम लोग करोना वाइरस के खिलाब आदणिय प्रदान मंत्री जिके नित्रत्व में जिस लड़ाई को भारत लड़ा है उस लड़ाई को हम सफलता पुर्वक आगे बढ़ाने में अपना योगतान देंगे